माँ का दूध जरूरी क्यों है? हमने पिछले आइडिया वीडियो में देखा था कि शिशुओं को विटामिन डी कैसे मिल सकता है। साथ ही ये भी जाना था कि vitamin A, iron, calcium, folic acid और विटामिन सी आदि शिशुओं के विकास के लिए उतने ही महत्वपूर्ण होते हैं। माँ के दूध से इनमें से ज्यादातर विटामिन शिशु को मिल जाते हैं। चलिए इस वीडियो में माँ के दूध के महत्व के बारे में और जानकारी लेते हैं। शिशु के जन्म के एक घंटे के अंदर माँ का पहला गाढ़ा, पारदर्शी, पीले रंग का दूध शिशु को पिलाना बहुत जरूरी होता है। यह शिशु को किसी भी संक्रमण से बचाने में मदद करता है। माँ का पहला गाढ़ा दूध किसी भी नवजात शिशु के लिए सबसे असरदार औषधीय टॉनिक माना जाता है। पाचन में आसान तथा विटामिन से भरपूर। माँ का दूध शिशु आसानी से पचा लेता है, क्योंकि माँ के दूध में अच्छी मात्रा में पाचक द्रव्य तथा सारे विटामिन्स मौजूद होते हैं। जो शिशु जन्म लेने के बाद छह महीने तक सिर्फ माँ का दूध पीते हैं, उन्हें अलग से विटामिन की खुराक देने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती है। दूध से बच्चे का शरीर ताकतवर बनता है और प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत बनती है। दिमागी विकास, प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत करने में सहायक। माँ का दूध शिशु के दिमागी विकास के लिए बहुत ही अच्छा स्रोत माना जाता है। जो बच्चे स्तनपान करते हैं, उनकी प्रतिरक्षा प्रणाली भी बहुत अच्छी रहती है। स्तनपान करने वाला बच्चा तरह-तरह के बीमारियों से ज्यादा मजबूती से लड़ने में सक्षम होता है। दीर्घकालीन लाभ, जो शिशु माँ का दूध पीते हैं उनमें डायबिटीज, उच्च रक्तचाप, हृदय रोग एवं कैंसर जैसी बीमारियों का खतरा भी कम रहता है। माँ के दूध में किसी भी तरह की मिलावट का कोई खतरा नहीं रहता है, इसलिए अन्य विकल्पों को आजमाने से बेहतर है कि बच्चे को माँ का दूध ही पिलाया जाए। आशा है कि यह वीडियो से मिली जानकारी आपको पसंद आई होगी और वीडियो में बताई गई जानकारी आपने समझी होगी। ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण वीडियो लेकर हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए आपका और आपके बच्चों का ख्याल रखें। धन्यवाद।